Hey guys welcome to Tech for Mind. आज की वीडियो में फिर से हम दो जॉब recruitment का देखने वाले हैं। फर्स्ट जो कि cisco की तरफ से आ रही है एंड सेकंड जो कि myntra की तरफ से आ रही है। तो दोनों ही काफ़ी अच्छी कंपनियां हैं। आप सेलेक्ट होते हो तो आपको सैलरी भी काफ़ी अच्छा मिलने वाला है, जो कि मैं बताने वाला हूँ कितना आपको सैलरी मिलने वाला है। तो वीडियो को पूरा लास्ट देखिएगा, बताने वाला हूँ कैसे आपको अप्लाई करना है, कौन कौन इनके लिए अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। और इन दोनों के अप्लाई का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सिंपल लिंक पर क्लिक करके इन दोनों को अप्लाई कर सकते हो। एंड डिस्क्रिप्शन में और भी कंपनी के लिंक मिलेंगे, आपने उनके लिए अप्लाई नहीं करा उनके लिए अप्लाई करेगा। अभी भी काफ़ी लिंक एक्टिव है। तो पहले बात करते हैं myntra की जॉब के बारे में। तो myntra अभी हायरिंग कर रहा है इमेज एडिटर रोल के लिए। एंड इस जॉब के लिए आप सभी एलिजिबल होने वाले हो, चाहे आपने बी बी टेक कराया, एम टेक कराया, बी सी ए कराया, बी एस सी कराया, बी कॉम कराया, एक्स वाई जेड आपने कुछ भी कराया ग्रेजुएशन में, आप इसके एलिजिबल होने वाले हो। आपको मौका मिल सकता है myntra में जॉब करने का और आपको इमेज एडिटिंग आती है तो। मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं कि ये जॉब स्किल बेस्ड होने वाली है, आपको इमेज एडिटिंग आती है, जिन्होंने स्किल मेंशन करा हुआ है आपके पास है तो आप सेलेक्ट हो सकते हो। इन्होंने मेंशन करा हुआ है आपको फोटोशॉप आना चाहिए और आपको फोटोशॉप की नॉलेज है अच्छे से, आप इमेज एडिट कर सकते हो। एंड आपको सारे शॉर्टकट्स पता है फोटोशॉप के बारे में, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। एंड इसके साथ साथ आपकी कम्युनिकेशन स्किल भी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि आपका इंटरव्यू होने वाला है जॉब के लिए। अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हो तो आपको इंटरव्यू भी देना पड़ेगा। बात करें आपकी वर्क लोकेशन के बारे में, तो बेसिकली इन्होंने मेंशन करा हुआ है जो आपकी जॉब लोकेशन होने वाली है बेंगलुरु होने वाली है, लेकिन आपको बेंगलुरु नहीं जाना पड़ेगा। ये जॉब आपको Work From Home करनी पड़ेगी। टोटली आपका काम Work From Home होने वाला है एज अ फ्रीलांसर की तरह। अगर आपको Work From Home job चाहिए myntra की तरफ से तो आप उसको अप्लाई कर सकते हो। बात करें आपके जॉब के रोल के बारे में, तो मैंने ऑलरेडी बताया आपका रोल इमेज एडिटर का होने वाला है, लेकिन उन्होंने कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी मेंशन करा हुआ है रिस्पॉन्सिबिलिटी वाले सेक्शन में। आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा कि myntra ई कॉमर्स साइट है जहां से आप ऑनलाइन प्रोडक्ट परचेज कर सकते हो। एंड जो उनका पर्टिकुलरली प्रोडक्ट होता है उस प्रोडक्ट के लिए पर्टिकुलरली एक इमेज होती है, तो उस इमेज पर आपको काम करना पड़ेगा, उसकी फिनिशिंग करनी पड़ेगी, उसका बैकग्राउंड रिमूव करना पड़ेगा, कुछ कलर चेंजेस करने हैं इमेज में, कुछ कलर ऐड करना है। तो ये आप लोगों का काम होने वाला है। आप सेलेक्ट होते हैं myntra में। तो इस जॉब के लिए आपको सिर्फ फोटोशॉप चाहिए, फोटोशॉप सीख लेना। मैं ऑलरेडी बहुत सारे कोर्स प्रोवाइड करा चुका हूँ फोटोशॉप के यूडेमी की तरफ से। अगर अभी तक आपको कोर्स नहीं मिला है फोटोशॉप का, तो कल ही मैंने वीडियो अपलोड करा है यूडेमी के ऊपर, चेकआउट करेगा इस वाली वीडियो को। इस वीडियो के अंदर आपको मिलने वाला है फोटोशॉप का कोर्स, आप उसे एनरोल कर सकते हो। काफ़ी अच्छा कोर्स है, उसको आपको सर्टिफिकेट भी मिलने वाला है, जिसे मेंशन करेगा अपने रेज्यूमे में, जो आपके सिलेक्शन के चांसेस होंगे डेफिनेटली इंक्रीज हो जाएंगे in comparison to others. Maybe आप सेलेक्ट भी हो जाओ। बात करें बैच के बारे में कि कौन कौन सी बैच इसमें अप्लाई कर सकते हैं, तो आपने अपनी ग्रेजुएशन किसी भी बैच में करा हुआ है, आप इसके एलिजिबल होने वाले हो, चाहे 19 हो, 18 हो, 17, 20, 21, आप सभी इसको अप्लाई कर सकते हो। तो अब now main point की अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको लिंक मिलने वाला है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको लिंक पर क्लिक करना है। लिंक पर क्लिक करने के बाद एक पेज खुलने वाला है, आपको नीचे एक फॉर्म मिलेगा, आपको ये फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। आपका फर्स्ट नेम, आपका लास्ट नेम, आपका ईमेल एड्रेस, फोन नंबर डालिएगा, आपकी सिटी आप जहाँ भी रहते हो, रेज्यूमे अपलोड करिएगा। अपलोड करने के बाद आपका कोई पोर्टफोलियो है, कोई वेबसाइट है तो आप मेंशन कर सकते हो, मेंशन कर दीजिएगा अगर है तो डेफिनेटली आपको एक प्लस पॉइंट होने वाला है। जो उनकी एचआर की टीम होगी वो आपके वर्क को चेक करेगी और उनको पसंद आता है तो डेफिनेटली आप सेलेक्ट हो सकते हो। Then उसके बाद आपकी लोकेशन, then उसके बाद आप रिलोकेट कर सकते नहीं कर सकते, आपको सिंपली यस पे क्लिक करना है। देन उसके बाद आपका एक्सपीरियंस, आपके पास कोई एक्सपीरियंस है, किसी कंपनी में आपने काम करा है तो आप मेंशन कर सकते हो। अदरवाइज आप फ्रेशर हो, आपको जीरो फिलअप करना है। जीरो फिलअप करिएगा, फिलअप करने के बाद सबमिट पर क्लिक करिएगा, आपको अप्लाई हो जाएगा। एंड अप्लाई करने के बाद आपके पास मेल भी आने वाला कंपनी की तरफ से, चेकआउट करिएगा, कंफर्मेशन का मेल होगा कि आपने इसको अप्लाई कर दिया है। आप सेलेक्ट होते हो तो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा आपके इंटरव्यू के रिगार्डिंग। तो आई होप आपको सबको समझ में आ गया फर्स्ट जॉब के बारे में। ना बात करते हैं सेकंड जॉब के बारे में जो कि cisco की तरफ से आ रही है। तो cisco अभी हायरिंग कर रहा है थ्री जॉब रोल के लिए। इनके पास थ्री डिफरेंट जॉब रोल हैं। आप जिस भी रोल के सेलेक्ट हो गए एंड जिस भी जॉब रोल के अकॉर्डिंग आपकी स्किल मैच होगी, आपको उसके अकॉर्डिंग जॉब मिल सकती है cisco में। एंड cisco काफ़ी अच्छा पैकेज देता है एज ए सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए, जो कि मैं आपको बताने भी वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखना। बात करें डिफरेंट जॉब रोल के बारे में तो उन्होंने मेंशन करा हुआ है कैटेगरी वाले सेक्शन में। फर्स्ट जो आपका रोल होने वाला है वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर नेटवर्किंग का होने वाला है, सेकंड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का होने वाला है, and third embedded and system development का होने वाला है। आप जो भी स्किल मेंशन करोगे उसके अकॉर्डिंग आपका टेस्ट होने वाला है। टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको आपका जॉब रोल मिल जाएगा अगर आप टेस्ट क्लियर करते हो, एग्जाम क्लियर करते हो cisco का। तो बात करें इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में कि कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, तो उन्होंने मेंशन करा हुआ है क्वालिफिकेशन वाले सेक्शन में कि आप 21 बैच के हो, 22 बैच के हो, तो आप दोनों से एलिजिबल होने वाले हो, आप दोनों से अप्लाई कर सकते हो। एंड आपने ग्रेजुएशन में बैचलर डिग्री करा है, मास्टर डिग्री करा है, कंप्यूटर साइंस ब्रांच से, इलेक्ट्रिकल ब्रांच से और उससे रिलेटेड ब्रांच से, लाइक आईटी के स्टूडेंट हो, इलेक्ट्रॉनिक के स्टूडेंट हो, तो आप उसको अप्लाई कर सकते हो। एंड इन्होंने परसेंटेज का क्राइटेरिया भी मेंशन करा हुआ है, आपका एटलीस्ट 8.5 सीजीपीए होना चाहिए। आपने बी बी टेक करा है, एम एम टेक करा है, एटलीस्ट 8.5 सीजीपीए है तो आप उसको अप्लाई कर सकते हो, एग्जाम क्रैक करते हो, आपको जॉब मिल सकती है cisco में। एंड इसके साथ साथ आपको कोडिंग की नॉलेज भी होनी चाहिए। इन्होंने मेंशन करा हुआ है strong knowledge of programming and scripting language. आपको पाइथन आता है, आपको जावा आता है, तो आपके लिए एडवांटेज होने वाला है। एंड जो आपकी वर्बल एडिटिंग कम्युनिकेशन स्किल है डेफिनेटली बेस्ट होना चाहिए और आपको जॉब चाहिए cisco में। तो बात करें आपके डिफरेंट डिफरेंट जॉब रोल के बारे में, तो फर्स्ट जॉब है सॉफ्टवेयर इंजीनियर नेटवर्किंग प्रोटोकॉल के लिए। एंड इस जॉब के लिए आपको नेटवर्किंग की नॉलेज काफ़ी अच्छे से होनी चाहिए। अगर आपने अपने ग्रेजुएशन में नेटवर्किंग सिस्टम ढंग से पढ़ा होगा तो आप डेफिनेटली इंटरव्यू क्रैक कर सकते हो। इन्होंने मेंशन करा हुआ है आपको नॉलेज होनी चाहिए टीसीपी आईपी लेयर के बारे में, राउटिंग के बारे में, स्विचिंग के बारे में, डिबगिंग टूल्स के बारे में, फायरवॉल्स के बारे में, वीपीएन्स के बारे में। एंड इसके साथ साथ आपको नॉलेज होनी चाहिए प्रोग्रामिंग की, आपको पाइथन आना चाहिए। पाइथन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप तीनों में से किसी भी जॉब के अप्लाई करने वाले हो आपको पाइथन आना ही चाहिए। इन्होंने स्ट्रांगली मेंशन करा हुआ है strong knowledge of programming and scripting language like Python. तो आपको पाइथन आता है तो आपको प्लस पॉइंट होने वाला है। पाइथन नहीं आता फिर भी अप्लाई कर दिएगा, एग्जाम अटेम्प्ट करिएगा, क्योंकि अगर आपको जावा आता है तो भी काम चल जाएगा। ऐसा नहीं है कि पाइथन वाले को जॉब मिलने वाली है या पाइथन वाले एग्जाम क्रैक कर सकता है। आपको जावा आता है फिर भी अप्लाई करेगा, आप भी एग्जाम क्रैक कर सकते हो। जावा भी स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, तो नेटवर्किंग रोल के लिए आपको नेटवर्किंग आनी चाहिए, प्लस आपको पाइथन आना चाहिए। सेकंड जॉब है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का। सेकंड जॉब के लिए इन्होंने नेटवर्किंग मांगा है, पाइथन मांगा है, प्लस you I you x भी मांगा हुआ है। आपको you I you x आता है, आप डिजाइन बना सकते हो, डेवलपमेंट कर सकते हो, तो आपको एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का जॉब रोल मिल सकता है। इन्होंने मेंशन करा हुआ है interest in user experience and user interface design and development. और आपको बेसिक नॉलेज नहीं है you I you x के बारे में, तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी कोर्स प्रोवाइड करा हुआ है यूडेमी की तरफ से। आप इस वाली वीडियो को देखिएगा, इसके अंदर आपको कोर्स मिलने वाला है you I you x का, पाइथन का भी आपको मिल जाएगा। आप दोनों कोर्स को एनरोल करिएगा, पढ़ सकते हो, आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ सीखने को भी मिलेगा अगर आप इस जॉब के लिए अप्लाई करने वाले हो। And third and last job है एम्बेडेड सिस्टम की। बेसिकली इस जॉब के लिए आपको नॉलेज होनी चाहिए ओएस के बारे में, कर्नल्स के बारे में, क्योंकि एम्बेडेड सिस्टम की जॉब होने वाली है, मशीन पर काम करना पड़ेगा। आपको पाइथन आता है, आपको जावा आता है, आपको स्ट्रॉन्ग नॉलेज है कर्नल प्रोग्रामिंग की, यूजर स्पेस की, सिस्टम स्पेस की, आप डिबगिंग कर सकते हो, ट्रबल शूटिंग कर सकते हो, तो आपको इस रोल के लिए जॉब मिल सकती है cisco में, अगर आप एग्जाम क्रैक करते हो, इंटरव्यू क्रैक करते हो cisco का। तो ना बात करें इसके सैलरी पैकेज के बारे में, कितना आपको सैलरी मिलने वाला है, तो पर्टिकुलरली इन्होंने मेंशन नहीं करा हुआ है, लेकिन मैं आपको बेसिक आइडिया देता हूँ आपके सैलरी के बारे में। आपको एट एल पी से लेके टेन एल पी का पैकेज मिल जाएगा। एक पॉइंट और क्लियर कर दूँ, जो cisco में सैलरी पैकेज होता है वो कॉलेज टू कॉलेज वेरी करता है। आप टायर वन के स्टूडेंट हो, टायर टू के स्टूडेंट हो या टायर थ्री के स्टूडेंट हो, तो आपको डिफरेंट डिफरेंट पैकेज देखने को मिल सकते हैं। लेकिन off campus drive हो रही है, आपको एट से लेकर टेन एल पी का पैकेज मिल जाएगा cisco की तरफ से, आप एग्जाम क्रैक करते हो तो। तो I hope मैंने आपको सबको समझा दिया होगा। नाउ मेन पॉइंट की अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको लिंक मिलेगा वीडियो को डिस्क्रिप्शन में, आपको लिंक पर क्लिक करना है। लिंक पर क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का पेज खुलेगा, आपको एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई वाला, उस पर क्लिक करेगा। क्लिक करने के बाद एक फॉर्म खुलेगा, आपको साइन करना पड़ेगा। आपको ऑलरेडी अकाउंट होगा cisco की वेबसाइट पर, आप साइन कर सकते हो। अदरवाइज एक ऑप्शन होगा अकाउंट क्रिएट करने वाला, अकाउंट क्रिएट भी कर सकते हो। मैंने इससे पहले फोर टू फाइव वीडियोस बना दिए cisco के ऊपर, कैसे आपको step by step account create करना है। अगर आप फर्स्ट टाइम अकाउंट क्रिएट कर रहे हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा अपनी वीडियो का। अगर आपको ऑलरेडी अकाउंट है तो आप सिंपली साइन इन कर सकते हो। साइन इन करिएगा। साइन इन करने के बाद कुछ टाइप का पेज खुलने वाला है। ये तभी खुलेगा जब आपका ऑलरेडी अकाउंट होगा cisco की वेबसाइट पर। आपका अकाउंट नहीं है तो प्रीवियस वाली वीडियो देख लीजिएगा, जहां मैंने बताया कैसे आपको step by step account create करना है। यहाँ आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, आप कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो ड्रॉप डाउन में से, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। सेलेक्ट करने के बाद एक ऑप्शन वो कंटिन्यू वाला, उस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आएगा सबमिट वाला, सबमिट पर क्लिक करिएगा एंड आपको अप्लाई हो जाएगा। एंड आपको स्क्रीन पर दिखाई भी दे रहा होगा कि आपने इसकी अप्लाई कर दिया है, जो आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो गई है। एंड आपके पास कंफर्मेशन का मेल भी आने वाला है कंपनी की तरफ से आपके ईमेल पर। चेकआउट करिएगा, कुछ टाइप का मेल होने वाला है जो cisco की तरफ से आया हुआ है, आपको स्क्रीन पर दिखाई भी दे रहा होगा। तो I hope मैंने आपको सबको समझा दिया होगा। इसके अलावा आपको फिर भी कोई डाउट होता है नीचे कमेंट बॉक्स से कमेंट करिएगा, टेलीग्राम पर भी मैसेज करिएगा, मैं आपकी हेल्प कर दूंगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and good bye.